मैं किसी भी मंचबर, किसी भी व्यक्ति से चर्चा करने के लिए तैयार हूँ इलेक्ट्रोल बॉन्ड ये भारतिय रादनिती में से कालाधन समाप्त करने के लिए लाया गया इलेक्ट्रोल बॉन्ड आने के पहले किस तरह से चंदा आता था? मालूम नहीं इनको कौने सब लिग कर दीता है तो 14,000 करोड के बॉन्ड क्या हाँ गए? 303 सांसद है, हमें 6,000 करोड के बॉन्ड मिले हैं और 242 सांसद जिन पार्टियों का है इसको 14,000 करोड के बॉन्ड निकले, क्या सोर सराबा करे हो गई? करोड और उपयों का संदा लिया कैस में 12,000 करोड के गपले गोटाले ब्रस्टा चार किये जैल में जा रहे हैं और हमसे ही साब मांग रहे हैं इलेक्टरोल बॉन्ड भारतिय रादनिती में से काले धन का वर्चस्व समाब्द करने के लिए लाया गया था सुप्रिम कॉर्ट जो फैसला देती है वो सबको मानना होता है मैं इस पर कोई टिपणी करना नहीं चाहता अभी भी सुप्रिम कॉर्ट में सोमवार को सुनवाई होनी है मैं सुप्रिम कॉर्ट के फैसले पर कोई टिपणी नहीं करता मैं किसी भी मंचमर, किसी भी व्यक्ति से चर्चा करने के लिए तयार हूँ, इलेक्टरोल बॉन्ड ये भारतिय राधनिती में से काला धन समाप्त करने के लिए लाया गया, कोई मुझे समझा दे कि इलेक्टरोल बॉन्ड आने के पहले किस तरह से चंदा आता था, तो कैस से देकर एक bond purchase करते हैं और देते हैं इसमें गोपनियता का सवाला गया है जो cash में चंदा आता था इसका क्या हुआ किसे का नाम जाहिर हुआ है मुझे बताइए तो आज तक किसी का हुआ है किसी का नहीं हुआ परन्तु मैं रादनेतिक चीजों को ज्यादा डीटेल में जवाब बला बला और अभी राहूल गांदी ने तो statement कर दिया कि दुनिया की सबसे बड़ी उगाही का अगर कोई जरिया है तो इलेक्ट्रोल बॉंड है मालूम नहीं इनको कौन एसम लिख कर दीता है मैं position आज देश की जनता के सामने सपष्ट कर दिना चाहता हूँ भारतिये जनत पार्टी को approximately 6,000 करोड के बॉंड मिले हैं टोटल बॉंड 20,000 करोड के हैं तो 14,000 करोड के बॉंड क्याहां गए है मैं बताता हूँ टी-एमसी को 1600 करोड के मिले कॉंग्रेस को 1400 करोड के मिले बी आरेस को 1200 करोड के मिले बीजेडी को 775 करोड के मिले और DMK को 649 करोड के मिले अब अगर तेर राज्यों में और 303 सांसद 11 करोड मेंबर्सिप वाली पार्टी और देश के सभी युनिट में पार्टी का योग मिला ले इन लोगों का इतना करे मानो कॉंग्रेस में अभी 35 सांसद है उनके 300 हो तो क्या हो एक लगाते हैं तो TMC को 20,000 करोड के बॉन्ड होते हैं BRS को 40,000 करोड के होते हैं और कॉंग्रेस पार्टी को 9,000 करोड के होते हैं मैं प्रोडेटा की बात कर रहा हूं देश में हमारे 303 सांसद है हमें 6000 करोड के बॉन मिले हैं और 242 सांसद जिन पार्टियों का है इसको 14000 करोड के बॉन निकले क्या सोड़ सराबा करे हो गई इस मैं दावे से कहता हूं जब हिसाब खुलेगा यह लोग आपको फेज नहीं कर पाएंगे आज तक परेश्थ हो रख देना बॉन के विरोत रखने वालों का कोई नहीं आएगा मेरे अलावे सर जो एलेक्टोरल बॉन्ड्स में जिन कंपनियों के नाम आए उनमें से कई ऐसी हैं जिन पर कोई ED, CBI का केस चल रहा है और दूसरा जो देश के सबसे बड़े ओधियों के घराने हैं जिनको लेके इती पॉलिटिक्स होती रहती है उन्होंने क्या डोनेट नहीं किया है त क्या गोपनियता की बात करें हैं लोग करोड़ों रूपयों का चंदा लिया कैस में 12 लाग करोड़ के गपले गोटाले ब्रश्टाचार किये जैल में जा रहे हैं और हमसे हिसाब माग रहे हैं हमने तो काला धन को समाप्त करने के लिए बॉन्ड लाये थे मैं आदेश की ज काला धन नहीं है उनकी बैलेंसिट में रिफलेक्ट करता है कि हमने चुनाव के लिए बॉन्ड दिया है सिर्फ गोपनियता इसलिए रखी गई थी वो कॉंग्रेस पार्टी को देंगे तो हम परिशान करेंगे ऐसा उनको डर था हमें देंगे तो जहां कॉंग्रेस का सासन ह वो परिशान करते है इतना डर था बॉन्ड कितना मिला ये पार्टी के बैलेंसिट में रिफलेक्ट होता है और बॉन्ड कितना दिया गया एक कंपनी के बैलेंसिट में रिफलेक्ट होता है क्या गोपनिय बचा गोपनिय तो तब होता है जब अब जो वेवस्ता होगी कैस स चंदा लिया जाएगा तब सब गोपनिये होता होगा और कॉंग्रेस पार्टी को गोपनियता से मतलब नहीं है जब कैस से चंदा लेते हैं तो सौ रूपया पार्टी में जमा कराते हैं और हजार रूपया अपने घर में रख लेते हैं एक कॉंग्रेस पार्टी ने सालों तक व्यवस्ता चलाई पाटी के नाम से 1,100 रुपया लेते हैं, में 5 रुपया पाटी में जमा कराते हैं और 1,000 रुपया घर में रख लेते थे बॉंद अगर 1,100 को लेते हो तो 1,100 रुपया बेंक कर काउंटmeye हो को जरे उनको को पूछे तो आप हमें इतना पूछ ले तो चप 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 करकर उनको चार सवाल तो पूछो बिठाओ यहां पर आई नहीं इंवाइट किया था आई नहीं कोई